दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का स्वागत है मेरी इस नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने किसी भी mi Android mobile में quick ball setting को कैसे इनेबल कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप अपने मोबाइल में quick ball setting को इनेबल करते हैं तो आप अपने मोबाइल को चलाने में एक्सपीरियंस को और बेहतर कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको नहीं पता कि quick ball setting होता क्या है तो आज की इस वीडियो को पूरा देखते रहिए, आपको बताने वाला हूँ कि quick ball setting क्या होता है और इस सेटिंग को कैसे यूज़ करते हैं और आपके मोबाइल चलाने की एक्सपीरियंस को कैसे बेहतर कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और डिटेल्स में बात करते हैं।
दोस्तों किसी भी mi Android phone में quick ball setting enable करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल में सेटिंग ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की तरफ आइएगा और यहाँ पर देखते हैं एडिशनल सेटिंग लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं quick ball लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों टर्न ऑन quick ball लिखा हुआ है, यहाँ इसको इनेबल कर देना पड़ेगा। यहाँ पर इनेबल करते ही दोस्तों यहाँ पर देखिए एक आइकन देखने को मिल रहा है, ये पहले यहाँ पर नहीं था। अब जो है मैं आपको यहाँ पर और एक चीज़ दिखाता चलूँ कि सिलेक्ट शॉर्टकट, यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करते हैं दोस्तों देखिए पहले नंबर पर होम बटन है, दूसरे नंबर पर मेनू बटन है, तीसरे नंबर पर लॉक बटन है और चौथे नंबर पर स्क्रीनशॉट है और पांचवें नंबर पर बैक बटन है। अब जो है इनमें आप और तरह-तरह की चीज़ें यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं। जैसा कि होम बटन पर मैं क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर खुलकर सामने आ गए हैं। देखिए यहाँ पर टॉर्च लिखा हुआ है, इसमें अगर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ टॉर्च आ गया है। तो दूसरे नंबर पर मेनू बटन है, यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ मोबाइल डाटा जो है इसमें क्लिक करता हूँ। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर मोबाइल डाटा आ गया है। अब मैं यहाँ से दिखाता हूँ, ये जो आइकन नहीं था यहाँ पर आ गया है। ये देखिए यहाँ पर टच आ गई है और यहाँ पर मोबाइल डाटा आ गया है। तो इस तरह आप अपने मोबाइल पर भी कर सकते हैं। तो आप अपने मोबाइल में turn on quick ball setting कर लीजिएगा तो आप अपने मोबाइल को चलाने में और बेहतर कर सकते हैं अपने मोबाइल चलाने को। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताइए और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।